नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Test Guruji में। तो दोस्तों मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ रीजनिंग के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो सिखाने वाला हूँ आपको आसान ट्रिक से, जो आप कर सकते हैं बिना पेन उठाए ही क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो स्टार्ट जो करते हैं पहले क्वेश्चन से देखिएगा। ये जो क्वेश्चन लिया गया है ये लिया गया है रीजनिंग का सीरीज और श्रृंखला से लिया गया है। यदि दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो क्या करना है, आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको पर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिएगा ताकि और मैं आपकी इसी तरीके से हेल्प करता रहूं। पहले क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिएगा पहला क्वेश्चन है, तीन से जब छः पे गए तो क्या जुड़ा है, तीन से जब छः पे गए तो तीन जुड़ा है। क्या जुड़ा है, तीन जुड़ा है। छः से तीन नौ पे गए तो क्या जुड़ा है, तीन जुड़ा है। तीन प्लस तीन प्लस नौ से जब आठ पर गए, अट्ठारह पर गए तो क्या है, यहाँ पर नौ नौ जुड़ा है। और अट्ठारह से इक्कीस पे गए तो क्या है, यहाँ पर तीन जुड़ा है। और इक्कीस से बयालीस पे गए तो क्या जुड़ा है, यहाँ ट्वेंटी वन जुड़ा है, ठीक है, प्लस हुआ है। और बयालीस से पैंतालीस पे गए तो यहाँ आपका तीन गया है। तो क्या आपको यहाँ पर कोई लॉजिक नज़र आ रहा है? यहाँ पर आपको कोई भी लॉजिक नज़र नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर आपका लॉजिक नहीं लगता। तो बात करते हैं इसका किस तरीके से क्वेश्चन होगा, ठीक है। तीन से जब छः पे गए तो क्या हुआ, तीन दूनी छः प्लस कितना हुआ, ये हुआ आपका तीन। फिर नौ दूनी अट्ठारह, नौ दूनी अट्ठारह, फिर प्लस तीन, फिर इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस दूनी बयालीस प्लस तीन। और इसी तरीके से आगे क्या जारी रखेंगे, एक आगे रखें हम दूनी, ठीक है। पैंतालीस दूनी कितना होता है, पैंतालीस दूनी होता है आपका नब्बे। यहाँ जो आपको होने वाला है राइट आंसर नब्बे। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको बेहद आसान तरीके से समझ में आ गया होगा। यदि आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलता तो आप आसानी से इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो बात कर लेते हैं हम दूसरे क्वेश्चन की। दूसरा क्वेश्चन जो है आपका व्यवस्थीकरण यानी कि सार्थक क्रम में आपको रखना होता है, इस तरीके का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन किस तरीके से होगा। बिंदु, त्रिभुज, वर्ग, कोण, रेखा, ये क्या करना है, ये सब वर्ड दिए हैं, ये आपको एक सार्थक क्रम में रखने हैं, ठीक है। सार्थक क्रम में कैसे रखते हैं देखिएगा। एक मेरे पास क्या है, मेरे पास बिंदु है। बिंदु जब मैं दो बिंदु मिलाता हूँ तो दो बिंदु मिला के क्या बन गई मेरी, एक रेखा बन गई, ठीक है। पहले एक बिंदु है, फिर दो बिंदु है, फिर तीन बिंदु है, फिर चार बिंदु है, फिर पांच बिंदु हैं आपके। इसी तरीके से आपको यहाँ पे इसका आंसर करना होता है। देखिएगा पहले नंबर पे क्या है आपका, पहले नंबर पे है आपका रेखा। रेखा मैंने क्यों, क्योंकि इसमें सॉरी पहले नंबर पर हो जाएगा आपका बिंदु, पहले नंबर पर हो जाएगा आपका बिंदु और दूसरे नंबर पर हो जाएगा रेखा। बिंदु क्यों है पहले नंबर पर? क्योंकि यहाँ पे एक ही पॉइंट लग रहा। रेखा क्यों है? क्योंकि यहाँ पे दो पॉइंटों को मिलकर एक रेखा बनी है। ठीक, इसके बाद बन जाएगा आपका त्रिभुज। त्रिभुज क्यों है? त्रिभुज इसलिए क्योंकि इसमें तीन बिंदु बने हैं। तो आपको कुछ समझ में आया? यहाँ पे एक बिंदु है, फिर दो बिंदु, यहाँ तीन बिंदु, वर्ग में चार बिंदु होते हैं, आपको पता ही है। ठीक है, वर्ग में कितने बिंदु होते हैं? वर्ग में चार बिंदु होते हैं। उसके बाद है कोण। कोण पंच, इससे आगे कितने भी बना सकते हो, ठीक है, सेट सेट कोण बना सकते हो, कितने भी कोण वाला बना सकते हो। तो आपका किसी तरीके से इसका आंसर कैसे करना होगा हमें, पहले नंबर पे आपको बिंदु दिखाई दिया तो मुझे पहला नंबर यहाँ नजर आया, दूसरे उसके बाद क्या आया, रे, रेखा आएगी, रेखा पांचवें पे तो यहाँ आ गया। ठीक है, तीसरे नंबर पे क्या आएगा, तीसरे रेखा है, फिर इसके बाद बना आपका कोण, इसके बाद क्या बना आपका कोण। ठीक है, तो कोण आ ले लिया, फिर उसके बाद बन जाएगा त्रिभुज, फिर आपका वर्ग हो जाएगा। राइट आंसर मेरा यहाँ डी हो जाएगा। यदि दोस्तों समझ में ना आए तो एक बार मैं आपको दोबारा समझाता हूँ, एक बार मैं आपको दोबारा समझाता हूँ। देखिएगा, बिंदु, ठीक, रेखा, एक बिंदु है, एक है, उसके बाद मुझे कितने बिंदु की आवश्यकता पड़ी, दो बिंदु की, दो बिंदु बन गए। ठीक है, उसके बाद तीसरे नंबर पर आ जाएगा कोण। कोण क्यों आ जाएगा देखिएगा, एक दो तीन, ये इस तरीके से होता है ना आपका कोण। फिर ये, फिर इसके बाद हो जाएगा आपका त्रिभुज। तो यहाँ जो आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी आंसर राइट हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यदि दोस्तों मैं आपको पहले बता दूं, आपका कोई दोस्त या फिर आपका कोई जानकार सरकारी सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो आपको इसको ये वीडियो भेजिएगा ताकि वो भी इस वीडियो से हेल्प ले सके। और इसी तरह के क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे जाते हैं। यदि आर से अभिप्राय क्या है, भाग का निशान, क्यू से अभिप्राय गुणा है, पी से अभिप्राय प्लस है, तो ये समीकरण सोल्व आपको करनी है। तो आपको बोर्ड मास का एक नियम पता ही होगा। पहले भाग मैं इसको फिल करता हूँ यहाँ पे, आर का क्या है, आर का भाग का निशान है, ठीक है, पी का क्या है, पी का, पी से अभिप्राय प्लस से है और क्यू से अभिप्राय गुणा से है। ठीक है, तो आप बेहद जानते होंगे कि क्या है यहाँ पे बोर्ड मास का नियम लग रहा है, तो आप बोर्ड मास के अकॉर्डिंग इसे सोल्व करेंगे। अट्ठारह डिवाइड बाई नौ प्लस दो इंटू आठ, इस तरीके से। तो, तो पहले भाग कर लेते हैं दो, तो क्या हो गया, दो प्लस दो इंटू आठ, आठ दूनी कितना होता, आठ दूनी होता आपका सोलह, आठ दूनी सोलह हो गया यहाँ पे, सोलह और दो अट्ठारह। तो राइट आंसर यहाँ पर आपको हो जाएगा ए। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका ए आंसर हो जाएगा। और बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिएगा, ये क्वेश्चन बेहद बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, आपको लुप्त आंसर बताना है। ठीक है, लुप्त संख्या इसमें आपको बतानी है।
लॉजिक देखते हैं क्या है। ये जो आपका बीच वाला देखेगा, ये डिजिट बड़ी है, यहाँ डिजिट बड़ी है, तो जाहिर सी बात है यहाँ से कोई ना कोई इसमें लॉजिक लगा होगा, लॉजिक कोई लगा होगा। देखते हैं क्यों लॉजिक कौन सा लगा होगा। देखिएगा सात चार ग्यारह और नौ और पाँच, नौ पाँच हो गए चौदह। अगर ग्यारह और चौदह को जोड़ता हूँ, ग्यारह और चौदह को मैं जब जोड़ता हूँ तो कितना हो गया, ग्यारह और चौदह कितना हो गया आपका, हो गया पच्चीस। तो ये आपका नहीं होगा, ठीक है। तो दूसरा लॉजिक इसमें क्या लगा देखिएगा, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है। अब इसमें से इसे घटाएंगे तो कितना बचा, पाँच बचा, तो यहाँ आपको चालीस आ रहा है, तो यही आपका चालीस है, सही है। इसी तरीके से यहाँ पर है सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह तिया इक्यावन, और आठ में से तीन, ओ आठ में से पाँच गया तो कितना बचा तीन, तो यानी कि चौवन हो गया। ऐसे ही यहाँ पे लगाते हैं ये लॉजिक। दस छंग साठ है, दस छंग साठ है, और सात में से तीन गए तो चार बचा, सात में से तीन गए तो कितना बचा, चार बचा, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। तो दोस्तों ये आपको बेहद समझ में आ गया है होगा क्वेश्चन, और आपको यदि एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन देखने को मिलता है तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास ये, एक घड़ी में चार बज के तीस मिनट है, यदि मिनट की सुई पूर्व में है और घंटे की सुई कहाँ है, घंटे की सुई किस दिशा में है, ये आपको बताना है। तो आपको इस तरीके के क्वेश्चन में किस तरीके से करना होते हैं, यदि आपको डायरेक्शन की ज्ञान है तो आप बहुत आराम से कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, नहीं तो इस आज के बाद आराम से कर लोगे, क्योंकि मैं भी आपको बताने वाला डायरेक्शन कैसे पता लगाते हैं। उत्तर ऊपर होता है आपके, जहाँ सिर है, सिर के ऊपर है क्या है, सिर पे है उत्तर, और जब आप ऐसे खड़े होंगे तो नीचे क्या है आपके पैरों में, क्या है आपके पैरों में है दक्षिण, और आपके इधर वाले हाथ पे है आपका पूरब, और इधर वाले हाथ पे आपका पश्चिम। तो ये आपको समझ में आ गया। ऐसे ही मैं इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए एक घड़ी बना लेता हूँ, और घड़ी के लिए घड़ी में सबसे ऊपर बारह बजे हैं, एक दो बजा है, तीन बजे हैं, चार बजा है, पाँच बजे है और छः बजे हैं, ठीक सात बजे हैं, आठ बजे हैं, नौ बजे हैं, दस और ग्यारह, इस तरीके से घड़ी मेरे पास है। ठीक है, जब इस तरीके से घड़ी मेरे पास है बारह छः तीन नौ, ठीक है, चार पाँच एक दो ग्यारह दस आठ सात। घड़ी बन गई है कुछ। अब घड़ी में साफ साफ लिया है चार बज के तीस मिनट हुए हैं। जब चार बज के तीस मिनट हुए हैं तो घड़ी की सुई कुछ इस तरीके से होगी, इस तरीके से होगी। तो इसने क्या क्या है, इसने कहा है मिनट की सुई है पूरब की ओर, मिनट की सुई है यहाँ बताया इसने पूरब, यहाँ इन्हें पूरब बताया, पूरब पूरब से पहले क्या है उत्तर, तो यहाँ क्या हो गया आपका उत्तर हो गया, यहाँ क्या हो गया आपका उत्तर हो गया। अब बीच में है एक दिशा है, बीच में जो एक दिशा है तो इसमें देखो ऑप्शन देखिएगा, क्या दक्षिण पश्चिम हो सकता है, नहीं हो सकता, उत्तर पूर्व आपका राइट आंसर यहाँ हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आप मेरे चैनल पहली बार आए तो क्या करना है, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन प्रेस कर देना है ताकि पर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, और ज़्यादा से ज़्यादा से अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो thanks for watching test Guruji.